हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव की समाप्ति के बाद से ही नतीजों को लेकर चर्चा तेजी से शुरू हो गई है। पहाड़ी राज्य में भारतीय जनता पार्टी सैंतीस साल के रिवाज को तोड़ते हुए दोबारा सरकार बनाएगी या फिर कांग्रेस सत्ता में वापसी करेगी, ये तो 8 दिसंबर को साफ होगा। राजनीतिक विश्लेषकों के अनुसार भाजपा को यहाँ इतिहास रचने का अवसर मिल सकता है। हालांकि विश्लेषकों ने यह भी अनुमान लगाया है कि भाजपा को पहाड़ी राज्य में कड़ा मुकाबला मिलने के पूर्ण आसार हैं। राज्य में कांग्रेस ने ओल्ड पेंशन स्कीम, महंगाई, बेरोजगारी जैसे विभिन्न मुद्दे उठाए थे। माना जा रहा है कि ग्रैंड ओल्ड पार्टी को इसका लाभ हो सकता है। इन सभी कयासों को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने भी हवा दे दी है। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने स्वीकारा है कि दोनों दलों के बीच कड़ा मुकाबला है। हालांकि उन्होंने ये भी दावा किया है कि भाजपा पूर्ण बहुमत के साथ यहां फिर सरकार बनाएगी और कांग्रेस के कई बड़े नेता चुनाव हार जाएंगे। कांग्रेस की ओर से 40-50 सीटें जीतने के दावे को भी जयराम ने खारिज कर दिया है। उन्होंने कहा कि भाजपा या कांग्रेस कोई भी एक तरफा जीत के दावे करने की स्थिति में नहीं है। वहीं सत्तारूढ़ भाजपा उम्मीद लगाई बैठी है कि पहाड़ी प्रदेश में उस रिवाज के टूट जाने के आसार हैं जिसके तहत हर पांच वर्ष में विपक्ष में बैठे दल को सरकार बनाने का अवसर मिलता है। आपको बता दें कि राज्य में अभी तक भाजपा और कांग्रेस का ही शासन रहा है। इसी तर्ज पर दोनों दल पांच-पांच साल के बाद सरकार बनाते रहे हैं। माना जा रहा है कि कांग्रेस इस बार प्रदेश में मजबूत नेतृत्व न होने, गुटबाजी जैसी विभिन्न चुनौतियों से घिरी हुई है, जिसका लाभ भाजपा को मिलेगा। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। ऐसी ही तमाम खबरों को देखने के लिए देखते रहिए punjabkesari.com।